Good morning students. I am Tamanna from CSC department in Satyam Polytechnic College at Nakodar. आपका सब्जेक्ट है Computer Programming and Application of semester third. आज हम पढ़ेंगे Computer Program. Computer Program क्या है, एल्गोरिथम क्या है, उसके करैक्टरिस्टिक और कौन कौन से स्टेप सॉल्व स्टेप कैसे सॉल्व करते हैं एल्गोरिथम के, ठीक है। और एल्गोरिथम हमने दिया हुआ है, ठीक है। सबसे पहले है Computer Program. Computer Program में कलेक्शन, हमने इंस्ट्रक्शन की अलग अलग इंस्ट्रक्शन की हमने एक कलेक्शन कर कर डाटा रखा हुआ है, जिसमें क्या करेंगे हम पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करेंगे, जैसे एग्जीक्यूट करवाएँगे। जैसे हमने रख दिया, ये है फॉर लूप के प्रोग्राम, ये है इफ एल्स के प्रोग्राम, ये है डू वाइल के प्रोग्राम। उन सारे की इंस्ट्रक्शन हम रखेंगे, एक एक प्रोग्राम को हम एग्जीक्यूट करवाएँगे, ठीक है। हर एक टास्क को हम एक कंप्यूटर में परफॉर्म करेंगे, ठीक है। ज़्यादातर कोई, ज़्यादातर जो भी कंप्यूटर के प्रोग्राम है वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखे जाएँगे। और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस कौन कौन सी है? सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, पी एच पी है, डॉट नेट है, मल्टीपल्स प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है। वो प्रोग्राम जो ह्यूमन मतलब हम लोग पढ़ सकते हैं, उस, उसे क्या कहते हैं? सोर्स कोड। और वो क्या करते हैं, उस सोर्स कोड को लेकर कंपाइलर और असेंबलर उसे मशीन कोड में कन्वर्ट करते हैं और वो मशीन कोड इंस्ट्रक्शन को क्या करेगा, एग्जीक्यूट करेगा कंप्यूटर में, ठीक है। नेक्स्ट है एल्गोरिथम। एल्गोरिथम का नाम क्या है, इसमें क्या है, सेट ऑफ रूल्स, मतलब रूल्स बनाए गए हैं। ये नहीं कोई भी एल्गोरिथम आप कहीं से उठाकर और कहीं से आप एग्जीक्यूट करा रहो, उनके भी कुछ स्टेप से कैसे डिक्लेयर करवाना है, कैसे इनिशियलाइजेशन होएगी, कैसे उसकी कैलकुलेशन होएगी और कौन-कौन से ऑपरेशंस यूज किए जाएँगे, ठीक है। एल्गोरिथम एक तरह का लैंग्वेज इंडिपेंडेंट है, ठीक है। जिस लैंग्वेज पे बनाओगे उसके हिसाब से एल्गोरिथम लिखे जाएँगे, ठीक है। और इसकी इंस्ट्रक्शन जो आपने इंस्ट्रक्शन दी है वैसे आप आउटपुट भी वैसे ही आपको मिलेगी, ठीक है। जैसे इनपुट दोगे उसको ऑर्गेनाइज जैसे आप एक्सपेक्टेड करते हो, जैसे टू प्लस टू मतलब प्लस करेगा उसकी आउटपुट फोर होगी, ऐसे ही एल्गोरिथम में आप रिप्रेजेंट करोगे। नेक्स्ट है कैरेक्टरिस्टिक एल्गोरिथम के क्या है, सबसे पहले है क्लियर एंड अनएम्बिगुअस। इसमें है आप एल्गोरिथम को सिंपल भाषा में जैसे ह्यूमन रीडेबल हो उसे ऐसे लिखोगे, उनका हर एक लिखने का हर एक का अलग-अलग मीनिंग होगा। वेल डिफाइंड इनपुट, जैसे आप कोई भी एल्गोरिथम को इनपुट देते हो वेल डिफाइन होनी चाहिए। जैसे इंटीजर दे रहे हो, इंटीजर ये नहीं इंटीजर में आप करेक्टर दो, वेरिएबल दो, ठीक है। वेल डिफाइंड इनपुट होगी, जो आपने इनपुट दी है उसके अकॉर्डिंग आपकी वेल डिफाइंड आउटपुट आएगी। फाइनाइटनेस मतलब एल्गोरिथम में आपने फाइनाइट वैल्यूज देनी है, ये नहीं इन्फिनिटीज वैल्यू दे रहे हो और लूप को आप चलाई जो इनफाइनाइट लूप कभी नहीं यूज करनी। इनफाइनाइट मतलब फाइनाइटनेस आपकी वैल्यू होनी चाहिए। फिजिबल, आपका जो भी एल्गोरिथम है एक तो सिंपल होना चाहिए, प्रैक्टिकल मतलब देखने के लिए भी अच्छा, करने के लिए भी, एग्जीक्यूट करने के लिए भी अच्छा और फ्यूचर टेक्नोलॉजी के लिए भी, यूज़ के लिए भी अच्छा हो। नेक्स्ट है लैंग्वेज इंडिपेंडेंट। ये तो बता ही दिया किसी लैंग्वेज पर ये डिपेंडेंट नहीं, हर एक लैंग्वेज के लिए इंडिविजुअल लैंग्वेजेस यूज होंगी, ठीक है। कौन कौन से स्टेप से एल्गोरिथम को यूज करने के लिए, सबसे पहले क्या है, कोई भी प्रॉब्लम कंस्ट्रेंट उसे हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हमें देखेंगे क्या क्या चीज़ हमारे लिए अवेलेबल है, ठीक है, और हम इनपुट लेंगे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, और अगर हमने एक्सपेक्टेड आउटपुट चाहिए तो वो हम आउटपुट को रखेंगे, ठीक है, और प्रॉब्लम का हर एक कंस्ट्रेंट का सोल्यूशन निकालेंगे। नेक्स्ट है एल्गोरिथम, हम तीन नंबर ऐड्स करने हैं, कैसे करेंगे? सबसे पहले हम स्टार्ट, किसी भी चीज़ को स्टार्ट करने के लिए हम स्टार्ट यूज़ करते हैं, ऐसे हम स्टार्ट लगाएंगे, ठीक है। तीन इंटीजर वेरिएबल को डिक्लेयर करवाएंगे, number one, number two and number three. आप तीनों नंबर को ऐड करेंगे और उनकी इनपुट जो है हर एक रिस्पेक्टिवली में रखेंगे और इसका जो रिजल्ट है वो थर्ड नंबर में हम स्टोर करवाएंगे और जो थर्ड नंबर है वो रिजल्ट को स्टोर करवाएगा, ठीक है, और उस वैल्यू को प्रिंट आउट करवाएगा। इस नेक्स्ट है एंड, जब अपना प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो गया तो वो हम प्रोग्राम को इजीली आपकी जो आउटपुट है वो आपकी इजी आउटपुट जो है वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये थे आपका Computer Programming and Application के नोट्स। Thank you.